ओम शांति, आपको स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल पर seek the soul the truth lies within और आज के 345वें दिन के ईश्वर वरदान में जहाँ परम पिता परमात्मा हमें एक और पहलू बताते हैं ब्रह्मा बाप समान या एडम समान बनने के लिए। तो हमें इसमें पता चलता है कि परमात्मा ने कौन कौन सी क्वालिटीज़ ब्रह्मा को या एडम को दी थी और ये क्वालिटीज़ के अगर बारे में हम सुने और सोचें और इस पर अगर हम मेडिटेट करें, गहन अध्ययन करें तो ये सारी चीज़ें हमारे अंदर भी होनी चाहिए। तो ये कुछ दिनों तक ये श्रृंखला चलेगी जिसमें कि हम ब्रह्मा बाबा के बारे में कुछ चीज़ और समझेंगे। तो देखिए, आज की हेडिंग में बाबा कहते क्या हैं? बाबा कहते हैं, सदा हर संकल्प और कर्म में ब्रह्मा बाप को फॉलो करने वाले समीप और समान भवा। अब संकल्प और कर्म में क्या थे परमात्मा ने कैसे बनवाया था, ब्रह्मा बाबा को कैसे रचा, उनको ज्ञान देकर के कैसे रचना करी उनकी उनकी बुद्धि को कैसे परिवर्तन किया, उनकी सोच को कैसे परिवर्तन करा, उसी को रचना कहते हैं। तो विस्तार में चलें। जैसे ब्रह्मा बाप ने दृढ़ संकल्प से हर कार्य में सफलता प्राप्त की, अब भगवान का कार्य है तो दृढ़ता से करना है, इसमें कोई कैसे होगा, कौन करेगा, कब होगा, कौन कर सकता है, क्यों, क्या, कैसे, ये सब कुछ छोड़ दिया। एक बाप दूसरा ना कोई, क्या सोचा हमेशा, एक बाप दूसरा ना कोई। ये प्रैक्टिकल में कर्म करके दिखाया, कभी दिल शिकस्त नहीं बने, सदा नथिंग न्यू के पाठ से विजयी रहे। कोई भी विघ्न आया उनके जीवन में, आध्यात्मिक जीवन में कोई भी प्रॉब्लम आई तो किसी ने कोई भी किसी भी प्रकार से अगर उनको हलचल में लाने की कोशिश करी तो ब्रह्मा बाबा ने हमेशा क्या सोचा, नथिंग न्यू, कोई नई बात नहीं है, ये कल्प कल्प होता है। अब ये कल्प कल्प क्या है, हर साइकिल में ये होती हैं चीज़ें, तो परमात्मा उसके लिए कहते हैं, उसके लिए तो आपको सृष्टि चक्र और इस सारे चक्र को समझना ज़रूरी है, तब आप पहचान पाएंगे कि कोई भी चीज़ पहली बार नहीं हो रही है, ये हमेशा होती रही है, होती रहेगी। तो नथिंग न्यू के पार्ट से विजय रहे। हिमालय जैसी बड़ी बात को भी पहाड़ से रुई बनाए। उनके अंदर इतनी सहन शक्ति थी, इतना सामना करने की शक्ति थी कि उन्होंने कोई बड़ी बात को भी, कोई बड़ी मुश्किल को भी उन्होंने छोटा बना दिया। <clears throat> रास्ता निकाला, कभी घबराए नहीं, ऐसे सदा बड़ी दिल रखो, दिल खुश रहो। बड़ी दिल रखना मतलब ये नहीं कि सिर्फ आप धन दौलत या किसी तरीके से आप दान करें। बड़ी दिल रखने का मतलब ये भी है कि आप दिल शिकस्त ना हो कि हाय कैसे होगा, हाय कौन करेगा। इसको भी कहते हैं कि छोटी दिल होना। बड़ी दिल वाले हमेशा हर परिस्थिति को पार कर जाते हैं। तो बड़ी दिल रखो, दिल खुश रहो।
हर कदम में ब्रह्मा बाप को फॉलो करो तो समीप और समान बन जाएँगे। अब ये करा कैसे क्या क्या विघ्न आए क्या क्या प्रॉब्लम्स आई और कैसे कैसे पहाड़ जैसी बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स को भी परमात्मा पिता ने ब्रह्मा बाबा को सिखा करके कैसे पार करवाया, उसके बारे में आपको कथाओं के द्वारा, कहानी के द्वारा ब्रह्मा कुमारी इस गॉड स्पिरिचुअल यूनिवर्सिटी में भी सुनाया जाता है। आप आकर के वहाँ पर इसकी विद्या ले सकते हैं। इसके साथ में ओम शांति।